महादेवी वर्मा का जीवन परिचय। आधुनिक हिंदी कवयित्री में महादेवी वर्मा का स्थान सबसे ऊंचा माना जाता है। महादेवी वर्मा छायावादी रहस्यवादी युग की कवयित्री है। महादेवी वर्मा जी की रचनाओं का महत्व उनकी गीतात्मक और रहस्यवादी भावना के कारण आंका जाता है। जिस प्रकार मध्ययुग में मीरा ने रहस्यवादी कविता की थी, उसी प्रकार महादेवी ने आधुनिक युग में रहस्यवाद की प्रेम की पीर से भरी कविता लिखी है। वह छायावादी युग की मीरा कही जाती है। महादेवी वर्मा का जन्म 26 मार्च 1907 को फर्रुखाबाद में हुआ था। इनके पिता श्री गोविंद प्रसाद वर्मा भागलपुर के एक कॉलेज में प्रिंसिपल थे। महादेवी वर्मा जी की माता का नाम हेमरानी देवी था। इन्होंने हिंदी ग्रंथों का अच्छा अध्ययन किया हुआ था और भक्त कवियों की रचनाएं महादेवी ने अपने बाल्यकाल में ही अपनी माता से पढ़ी थी। श्रीमती हेमरानी देवी भी हिंदी में कविता लिखा करती थी। महादेवी वर्मा का शुभ विवाह नव वर्ष की आयु में हो गया था, परंतु इनका वैवाहिक जीवन ठीक नहीं रहा। पति से अनबन हो जाने के कारण यह उनसे अलग हो गई और अकेले ही रहने लगी। रचना काव्य, दीपशिखा, यामा, नीरजा। महादेवी वर्मा ने अपने जीवन का बड़ा भाग स्त्री शिक्षा में लगाया। उन्होंने प्रयाग महिला विद्यापीठ की बहुत सेवा की है और कितने ही वर्षों से वहां बिना वेतन के काम किया। महादेवी जी कवि होने के साथ साथ एक कुशल चित्रकार भी थी। उनकी पुस्तक दीपशिखा सचित्र प्रकाशित हुई थी, जिसमें कविताओं के साथ साथ अनेक रंगीन कलापूर्ण चित्र भी थे। इनको संगीत से भी बड़ा प्रेम था। महादेवी जी को उनके नीरजा नामक कविता संग्रह पर 500 रूप का सोकसुरिया पुरस्कार और यामा पुस्तक पर 1200 रूप का मंगल प्रसाद पारितोषिक मिला।
Thanks for watching this video. ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.